बिक्रम समध 2001-29 गते तनहु को ब्यास नगरपाली का आठ मा जन्मियेका कॉंग्रेस बरिस्टा नेता रामचंद्र पॉडेल नेपाल को तेस्त्रो राष्ट्रपती मा निर्वाचित भयका छन। नेपाली कंग्रेस नेकपा माववादी लगायत नौ दल्य गठबंदन बाट उमेद्वार बने का पॉडेल तेत्तिस हजार आठ सय दुई मत भार लियाएर बिजय भयका हुन। मध्यम बर्गिय किसान परिवार मा जन्मिय का पॉडेल को इस्थानिय बसबास ब्यास नगरपाली का आठ बेल थुमकी तनहु हो भने। हाल कार्फणो को कार्फणो महानगरपाली का उडान नंबर सोर इस्थिद बालाजुको बोहराद्टार मा बसदे आका छन। पोखरा बिंध वाशिनी पाट साला मा अध्यन गरदै गरदा 2017 साल जेट असार मा नेपाल सस्कृत चात्र संको काट्वनो अधिवेशन मा प्रत्मधी बनेका पॉडेल 2017 पॉडेल एक गते जन निर्वाचित सम्षत भंग गरी प्रधानमंत्री बीपी कोईराला लगायत ने पॉडेल सर्शोती कलेज सोतंत्र विध्यार्थी यूनियन को सभापती मा निर्वाचित भंगा थिये उनी 2017 साल मा नेपाल विध्यार्थी संको सस्थापक सदश्य बने लगत्तै कंग्रेस पार्टी मा लागे का पॉडेल 2024 मा नेपाली कंग्रेस तनहो का सदश्य रव 2036 मा जिल्ला उपसभापती बने, 2031 मा पॉडेल जनमत संग्रह को सिलसिला मा बहुदलिय विवस्था को प्रचार प्रसार गर्न गठित नेपाली कंग्रेस तनहो समिती को सम्य जग बने, पॉडेल 2040 साल मा नेपाली कंग्रेस को किंद्रिय सदश्य तथा प्रचार विभाग प् 2064-2072 सम्मा कंग्रेस को उपसभापती भई, यसाई गरी 2064-2070 सम्मा पॉडेल कंग्रेस सम्षदिय दलकूर नेता बने, नेपाल मा प्रचातंत्र स्थापना का लागी भईका आंदोलन मा पटक-पटक गरेरा पॉडेल सोर बर्स जेल मा बसेका थिये, पॉडेल 2048 मा तनहो 261 सम्मा पॉडेल निरापान का लागी दलकूर मा पॉडेल प्रचातंत्र सम्मा प्रचातर सम्मा। प्रत्रण दे सभाकों सभामक निर्वाचित भाय का थिए। काम गरे का थिए भने 2023 मा सांती तथा पुननिर्मान मंत्री भने का थिए। का थिए भने पुननिर्मान मंत्री भने का थिए। का थिए। का थिए भने का थिए हैं का थिए। मत्रण पुननिर्मान पुननने भ reversible lot